नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। अगर आप राजस्थान बोर्ड कक्षा 11 के विद्यार्थी हैं तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको अर्धवार्षिक परीक्षा 2021-22 के लिए कक्षा 11 हिंदी का एक ऐसा पेपर बताने वाला हूं जो आपके इस बार अर्धवार्षिक परीक्षा हाफ ईयरली एग्जाम 2021-22 में आने वाला है। तो इस पूरे पेपर को आपको एग्जाम से पहले अच्छे से तैयार करना है और पेपर का जो समय है वो आपको दो घंटे पैंतालीस मिनट मिलने वाले हैं और जो पूर्णांक है वो आपके है अड़तालीस, यानी अड़तालीस नंबर का पेपर आपके आने वाला है। और पेपर को हल करने से पहले जो निर्देश दे रखे हैं वो भी आप पढ़ सकते हैं कि सभी प्रश्न करने आपको अनिवार्य हैं। और यहाँ पर प्रश्न नंबर वन आपको दिया गया है कि निम्नलिखित अपठित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए, यानी ये आपके अपठित गद्यांश है और इस गद्यांश को आपको अच्छे से पढ़ना है। और इस गद्यांश में आपके टोटल छः क्वेश्चन दिए गए हैं, तो इन छः क्वेश्चन के आंसर, सभी के आंसर आपको इस गद्यांश में मिल जाएंगे। तो ये गद्यांश आपको अच्छे से पढ़ना है। उसके बाद में सेकंड क्वेश्चन है, निम्नलिखित अपठित काव्यांश को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए, यानी ये आपके काव्यांश दिया गया है तो इस काव्यांश को आपको अच्छे से पढ़ना है। और इस काव्यांश में भी आपके टोटल छः क्वेश्चन दिए गए हैं, तो इन छः क्वेश्चन के आंसर आपको अच्छे से करने हैं। ये पूरा पेपर आपको अच्छे से करना है। और यहाँ पर प्रश्न नंबर तीन में आपको निबंध लिखना है और यहाँ पर चार निबंध है, कोई भी एक विषय पर आप निबंध लिख सकते हैं। पहला है जीवन में खेलों का महत्व है, दूसरा है दहेज की बलि वेदी पर भारतीय नारी, तीसरा है शिक्षित बेरोजगारी की समस्या और चार नंबर है स्वच्छता अभियान में छात्रों की भूमिका। उसके बाद में प्रश्न नंबर चार है सा, साला मुक्त शुल्क मुक्ति के लिए आर्थिक कारणों का उल्लेख करते हुए अपने प्राचार्य को आवेदन पत्र लिखना है। और अथवा में दिनों दिन बढ़ती महंगाई के प्रति चिंता व्यक्त करते हुए किसी समाचार पत्र के संपादक को आपको एक पत्र लिखना है। और ये आपके क्वेश्चन नंबर फाइव है और ये आपके क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो सारे क्वेश्चन आपको एग्जाम से पहले अच्छे से तैयार करने हैं। पूरा पेपर आपके हाफ ईयरली 2021 के लिए महत्वपूर्ण है और साथ साथ में इन क्वेश्चंस को आप अपनी नोटबुक में भी लिख सकते हैं या अपनी जो स्क्रीनशॉट है वो भी आप ले सकते हैं। वीडियो को रोक रोक कर आप प्रत्येक क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और पूरे प्रश्न आपको परीक्षा से पहले अच्छे से तैयार करने हैं। पूरा पेपर आपके इस बार हाफ ईयरली एग्जाम 2021-22 में आने वाला है, तो अच्छे से आपको ये पूरा पेपर तैयार करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए।